क्या
वो खुद अपने आप बताते हैं
झोला भर भर के अनाज दिया।
ए भैया ए भैया, ये वही पत्रकार है, ये वही पत्रकार है जो पिछले इंटरव्यू में कह रहा था भारत विश्वगुरु बन रहा है।
वो खुद अपने आप बताते हैं बताइए।
जब 80 करोड़ लोग आज राशन की कतार में लगे हैं तो विश्वगुरु भैया भारत किस बात का बन रहा है, बताइए बताइए।
जब मनमोहन सिंह कहते हैं कि पहला हक मुसलमानों का है देश पे बताइए।
जैसे संसाधनों पे पुराना बयान है उनका।
भाई मैं क्या बता दूँ, सुनो पहले, पुराना बयान है, मुझसे नया दोबारा बताते हैं ना। मुसलमानों का अधिकार है, मैं उस बात से सहमत हूँ, पूछिए कैसे। यहाँ पे सबसे ज़्यादा दबाने का काम किसको किया जाता है? मुसलमानों को किया जाता है। अगर कांग्रेस पार्टी या मनमोहन सिंह जी उनको उभारने का काम करते हैं तो मैं उनकी इस सोच को सलाम करता हूँ। भारतीय जनता पार्टी तो सोचती ही नहीं है। भारत भारतीय जनता पार्टी भगोड़ों की आए कर्नाटक में भैया बदलाव होगा।
आपने कर्नाटक पे जवाब नहीं दिया क्या लग रहा है कर्नाटक में कुछ क्या होगा कर्नाटक के अंदर? हम्म
मोदी हटाओ देश बचाओ, देश का होगा बेड़ा पार, और अंग्रेजों से ज़्यादा किए मोदी ने अत्याचार।
हम्म हम्म। आप पे कौन सा अत्याचार कर दिया?
मुझ पे कौन सा अत्याचार कर दिया? ए भैया, हमारा पंद्रह लाख लेके हड़प कर गए, पंद्रह लाख हड़प कर लिए, वो अत्याचार है।
न्यूज़ लग गया यार इतना। यार इंटरव्यू करने दे बदतमीजी मत करो यार। अरे भाई इंटरव्यू करे आप बीच में डिस्टरबेंस करोगे तो कैसे काम तो डिस्टर्ब हम इंटरव्यू कर रहे हैं बीच में भाई डिस्टरबेंस भी देख बदतमीजी कर रहा है यार।
भैया उन्होंने उन्होंने कहा दो करोड़ रोजगार देंगे, रोजगार नहीं दिया, वो हड़प कर लिया।
डिस्टरबेंस है ना यार।
उन्होंने कहा महिला सशक्तिकरण करेंगे, महिलाओं को सुरक्षित नहीं किया, वो हड़प दिया।
इंटरव्यू करने दो यार। भाई बंद कर दो यार आप ही बोलो। बंद कर दो
उन्होंने कहा कि
यार
क्या हो गया?
किसान की बात करेंगे, उन्होंने किसानों की बात नहीं की, किसानों के साथ खिलवाड़ कर दिया।
भैया यार काम करने दो। भाई पीछे खड़ा हुआ ना तो आगे देखना पड़ेगा ठीक है?
उन्होंने कहा सिर्फ और सिर्फ संविधान की बात होगी, जवान की बात होगी, किसी की बात नहीं की।
नीचे नाड़ के नहीं खड़े हो।
तो देश के साथ अगर किसी ने खिलवाड़ करने का काम किया है तो भारतीय जनता पार्टी ने करा है।
क्या खिलवाड़ किया?
क्या खिलवाड़ के गिनवाया नहीं?
क्या खिलवाड़ किया?
एक चीज बताइए, किसानों के साथ खिलवाड़ हुआ नहीं हुआ? आय दुगनी करेंगे, आय किसकी दुगनी कर दी? अडानी जी की। भैया यूरिया महंगा कर दिया, डाई महंगा कर दिया। हम तब मानते किसानों की आय दुगनी हुई है जब गेहूं का दाम 20 से 40 हो जाता,
अरे यार क्या है यार?
गेहूं का दाम 20 से 40 हो जाता, 40 रुपए वाला चावल 80 में बिकने लगता, फिर मैं मानता किसानों की आय दुगनी हुई है। भारतीय जनता पार्टी ने अच्छा विकास क्या है पहले ये बता दो पत्रकार महोदय, आज मैं मान जाऊंगा, विकास क्या है बता दो।
अरे देश विकास कर रहा है नई नई ऊंचाइयाँ छू रहा है देश। मोदी जी से पूछिए जाके।
अच्छा विकास कर रहे हैं वो ये हमें बताएंगे, लेकिन विकास क्या है ये हम मोदी जी से पूछें। हाँ मोदी जी से पूछेंगे, संविधान ने हमें अधिकार दे रखा है, हमने भैया मोदी जी को वोट दिया है तो मोदी जी से ही सवाल पूछेंगे। अगर मोदी जी जवाब नहीं देंगे तो कॉलर भी पकड़ के, कॉलर भी पकड़ के सवाल पूछने का अधिकार हमें संविधान ने दिया है।
अनुराग ने वोट दिया मोदी जी को।
आने वाले समय पर उनका कॉलर पकड़ के भी संविधान से और उनसे हम सवाल पूछने का काम करेंगे। मोदी जी कितना भी बिल में घुस जाएं, कितना भी गुफा में घुस जाएं, लेकिन विपक्षी नेता उन्हें सुख से और चैन से बैठने नहीं देंगे जब तक हम अपने सवालों का जवाब नहीं ले लेंगे।
कहाँ है विपक्ष कहाँ है ये बताइए।
विपक्ष कहाँ है? विपक्ष को तो दबाने का काम कोई करता है तो भारतीय जनता पार्टी करती है। आप देख लो ईडी और सीबीआई का दुरुपयोग कर रही है।
अरे पत्रकारों को दबाया जा रहा है आज देखिए।
हाँ, पत्रकारों को जो सच्चाई नहीं दिखाएगा उसको दबाया जाएगा। सच्चाई दिखाओगे तो आप आज़ाद हो।
मनीष कश्यप को जेल पहुंचा दिया है।
अच्छा, जब फर्जी काम दिखाओगे, फर्जी बेवकूफ़ पंथी करोगे, भारतीय जनता पार्टी के तलवे चाटोगे, किसी एक पार्टी को नीचा गिराने की कोशिश करोगे, अंग्रेज और संघियों के पैर दबाओगे, तो आपको जेल में नहीं तो नवाब शरीफ की दरगाह में बैठा दिया जाएगा।
भैया आपने गलत किया है।
तो आप क्या चाहते हैं जो आपकी भाषा बोले वही पत्रकार है?
बिल नहीं, मेरी भाषा नहीं, जो गरीब की भाषा बोले वो पत्रकार है, जो विपक्ष की भाषा बोले वो पत्रकार है, जो संविधान की भाषा बोले वो पत्रकार है।
हाँ। हम्म। तो आप तय करेंगे कौन पत्रकार है कौन नहीं है।
बिल्कुल तय करेंगे, बिल्कुल तय करेंगे।
अच्छा। हम्म।
आप लोग अगर भारतीय जनता पार्टी की दलाली करोगे तो हम तय करेंगे कि आप पत्रकार नहीं, देश विरोधी हो।
मतलब सवाल करना दलाली है।
अच्छा, कौन सा सवाल किया आपने? पूछा कभी गरीबों के लिए मोदी जी आपने क्या किया? मजदूरों के लिए मोदी जी आपने क्या किया?
अनाज दिया झोला भर भर के अनाज दिया।
वो खुद अपने आप बताते हैं वो खुद अपने आप बताते हैं बताइए।
ए भैया, ए भैया, ये वही पत्रकार है, ये वही पत्रकार है जो पिछले इंटरव्यू में कह रहा था भारत विश्वगुरु बन रहा है। जब 80 करोड़ लोग आज राशन की कतार में लगे हैं तो विश्वगुरु भैया भारत किस बात का बन रहा है?
अगर मनीष कश्यप अपनी पत्रकारिता से पाँच साल की डिग्री तीन साल में दिल- दिल- दिलवा दे रहा है बिहार की छात्रों को अगर मनीष कश्यप सड़कों की बात कर रहा है बिहार की जनता के लिए मनीष कश्यप पलायन की बात कर रहा है तो बिहार पत्रकार हो गया।
बताइए, बताइए। आपको आपको मिल गया सब, आपको मिल गया सब, आपको मिल गया सब। आप भी तो बिहार से आते हो, आपको सब मिल गया। सामने आइए, मिल गया सब। ए भैया, ऐसे ही लोग होते हैं जो अंग्रेजों के और संघियों के तलवे चाट रहे थे और उस समय माफीनामा लिख रहे थे। इन्हीं लोगों की वजह से आज 2014 के बाद भारत फिर गुलाम हुआ है। ऐसे ही लोग होते हैं जो खाते हैं हमारे देश का, लेकिन गाते हैं संघियों का, खाते हैं हमारी थाली का, लेकिन गाते हैं भारतीय जनता पार्टी वालों।
अरे आपकी तरह थोड़ी ना पाकिस्तान की गाते हैं आप।
कौन सी पाकिस्तान की गादी हमने? पाकिस्तान की कौन सी गादी भैया?
पाकिस्तान के बारे में क्यों नहीं बोलते हैं आप?
क्या पाकिस्तान के बारे में क्या बोले?
आज देखिए
पाकिस्तान हमारा चचेरा भाई है, पाकिस्तान हमारा चचेरा भाई है, हमारे भारत से ही तो गया है वो, वो अपना चचेरा भाई है, उसके बारे में क्या बोले?
राहुल गांधी जी कैमरे में जाके गुणगान करते हैं तो आपको दर्द नहीं होता?
अपने ही घर वालों को दबाएं हम।
बर्बाद हो गया वो देखिए।
एक चीज बताइए, सोचिए पत्रकार महोदय ये बात कि पाकिस्तान ने भीख मांगने के लिए भी प्रधानमंत्री रख रखा है, बर्बाद हो गया पाकिस्तान। जिस देश ने प्रधानमंत्री को भीख मांगने के लिए रख रखा है वो देश बर्बाद हो सकता है महाराज?
तो आप क्या चाहते हैं मोदी जी भी भीख मांगे?
बोलिए। हाँ, मोदी जी भीख मांगते थे, पहले भीख मांगते थे, रेलवे स्टेशन पे भीख नहीं मांगते थे, भीख मांगते थे और साथ साथ जेब काटने का भी काम करते थे। वो चाय नहीं बेचते थे, जेब काटते थे रेलवे स्टेशन पे।
आज भारत मदद करता है विश्व में दूसरे देशों की।
अब देखिए ना
भारत मदद करता है। अच्छा, पचासी लाख करोड़ रुपए कर्जा ले लिया, किसके लिए लिया था भैया?
आपने मोदी जी के नाम सुनिए मोदी जी के नाम पे तमाम चिट्ठी भेजने वाले पे आप एक आरोप आज संगठन आरोप लगा रहे हैं।
किसके लिए लिया था पहले ये बताओ, पचासी लाख करोड़ किसके लिए लिया था? दूसरे देश की मदद करने के लिए। किस चीज की मदद कर दी भैया? किस चीज की मदद बताइए? दूसरे देशों से ये मदद खुद मांग रहे हैं। ये देश को कमजोर करने का अगर किसी ने काम किया है तो भारतीय जनता पार्टी ने करा है। भारतीय जनता पार्टी को देश की 135 करोड़ जनसंख्या से माफी मांगना चाहिए।
अरे वैक्सीन लगवाई है पूरे विश्व को बचा लिया है उन्होंने देखिए।
आप अच्छा, मोदी जी ने वैक्सीन बनाई है, मोदी जी ने वैक्सीन बनाई है। कौन सी वैक्सीन भैया मोदी जी ने बना दी? मोदी जी साइंटिस्ट हैं, मोदी जी डॉक्टर हैं। मोदी जी का एक चीज मुझे समझ में नहीं आता है, कभी वो कहते हैं डॉक्टर हैं, कभी साइंटिस्ट हैं, कभी रेलवे मंत्री हैं, कभी विदेश मंत्री हैं, कभी शिक्षा मंत्री हैं, कभी प्रधानमंत्री हैं। देश में मतलब क्या है ये मोदी जी? क्या हैं मोदी जी? कौन? मैं खामा खा।
कैसी बात कर रहे हैं? प्रधानमंत्री हैं और आप कह रहे हैं कि हम आपको शोभा देता है ऐसे
अच्छा एक चीज बताइए, जब
आपके प्रधानमंत्री नहीं है वो।
प्रधानमंत्री के लिए। आपके प्रधानमंत्री नहीं है?
है मेरे प्रधानमंत्री हैं, मेरे
देश के प्रधानमंत्री नहीं है
नहीं देश के प्रधानमंत्री नहीं है।
देश के प्रधानमंत्री हैं, तो वो
तो फिर क्यों गलत?
तो बताइए।
रेलवे मंत्री क्यों बन जाते हैं?
हाँ।
हम्म
वो विदेश मंत्री क्यों बन जाते हैं? वो शिक्षा मंत्री क्यों बन जाते हैं?
हम्म हम्म
वो महिला मंत्री क्यों बन जाते हैं?
हम्म
बताइए। वो किसान मंत्री क्यों बन जाते हैं?
हम्म।
बताइए, इसका जवाब दीजिए। वो
प्रधानमंत्री है इसलिए बन जाते हैं।
अरे देश दुनिया में डंका बज रहा है आपको दिखता नहीं है तो क्या करें?
प्रशासन मंत्री, एक चीज, एक एक चीज, एक चीज,
दिखाई नहीं दे रहा क्या कौन
आपको कुछ दिखता ही नहीं है।
तो इसलिए बनते हैं।
ठीक ठीक।
आपको मोदी जी कुछ दिखता ही नहीं है।
एक चीज़ एक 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 चीज़ एक चीज़। आप पत्रकार हो अभी एक घंटे बाद जाके हलवाई का काम कर देना फिर एक घंटे बाद जाके नाई का काम कर देना फिर उसके बाद में एक घंटे बाद जाके किसी का घर बनाने लगना।
हाँ। हम्म। मतलब कुछ भी आपका विरोध कर रहे हैं मोदी जी का।
कौन सा विरोध कौन सा विरोध कौन सा विरोध कर दिया?
हर चीज़ में आप विरोध कर देते हैं आपको विकास तो दिखता नहीं है।
कौन सा विकास गिनवाओ ना विकास विकास क्या है बताओ?
हाँ। राशन मिला रोज़गार दिया।
राशन ये विकास है रोज़गार कितना रोज़गार दिया? भाइयों बहनों मित्रों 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 करके मित्रों मित्रों करके सिर्फ़ और सिर्फ़ मित्रवाद करने का अगर भारतीय किस,
हम्म। अग्निपथ योजना कितनी योजना तो लेके आते हैं? दिन प्रतिदिन योजना लेके आ रहे हैं। हाँ। अरे लोग चुन रहे हैं उनको दो बार चुन लिया।
लोग सुन रहे हैं
किसने?
जनता पागल है
भाई साहब।
दो बार चुना है तीसरी बार धुनने का काम करेगा तीसरी बार जनता
जनता पागल है जनता पागल है। दो बार
अनुराग
धुनने का काम करे।
चुना दोबारा फिर चुन रहे हैं।
2024 में मोदी जी फिर प्रधानमंत्री बन रहे हैं।
तीसरी बार फिर चुन रहे हैं अमित शाह ने बोल दिया है।
आप आपकी सोच ये साफ़ तौर पे बताती है कि भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस वाले और IT
हाँ।
अरे जो अच्छा काम करेगा जनता चुनेगी ना।
सेल कौन सा अच्छा काम?
आपको क्या दिक्कत है अगर मोदी जी को दोबारा चुन रहे हैं?
हाँ मोदी जी ने अच्छा काम किया है। महिला को सबसे ज़्यादा सुरक्षित करने का काम किया है तो भारतीय जनता पार्टी ने किया है।
हम्म हम्म
मोदी जी ने काम किया है। सबसे ज़्यादा युवाओं को बेरोजगार करने का काम किया है तो भारतीय जनता पार्टी ने करा है।
हम्म हम्म हम्म
मोदी जी ने विकास किया है। हम जानते हैं मोदी जी की हकीकत। मोदी जी ने सिर्फ़ और सिर्फ़ किसानों को मारने का काम किया है। हम जानते हैं मोदी जी ने विकास किया है, सिर्फ़ और सिर्फ़ मुसलमानों को दबाया है।
हम्म हम्म
हम जानते हैं मोदी जी ने विकास किया है, सिर्फ़ और हिंदू और मुसलमान का विकास किया है।
हम्म। आपके बोलने से जनता पागल है जो तीन तीन बार चुन रही है दो तीसरी बार चुन रही है।
ए भैया, जनता नहीं, सब जानते हैं, सब तीसरी, दो बार चुना है, तीसरी बार धुनने का यही जनता काम करेगी, ये बात याद रखना।
फिर क्या है फिर क्या है फिर क्या है? हम्म। अरे अमित शाह कह चुके हैं लिख लो फिर से आ रहे हैं।
अमित शाह भविष्यवाणी करेंगे।
चड़क हैं वो।
ए भैया, देख लो, इनके कहने का मतलब है कि चुनाव में घटो, घोटाला।
हम्म।
और ठीक, सुनिए, उद्धव उद्धव ठाकरे ने जो बात बोली है कि चुनाव आयोग अब चूना लगाओ आयोग हो गया है।
अरे घोटाला काम कर रहे हैं वो। अरे काम पे जनता सुन रही है ना भाई। अरे काम पे जनता सुन रही है ना।
ठीक उसी प्रकार अमित शाह जी उसका दुरुपयोग कर रहे हैं, तमाम सरकारी एजेंसियों का दुरुपयोग।
काम पे जनता सुन रही है ना। अरे काम पे सुन रही है। कर्नाटक में फिर से बीजेपी आ रही है।
ऐसे ही आ जाएगी हवा में, देख लेना।
अरे काम अच्छे कर रहे हैं वो।
अनुराग आप कह रहे हो कि धोनेंगे लेकिन फिर आप आरोप लगाएँगे कि मशीन से जीत गए और कुछ नहीं बचेगा आपके
काम को चुन रहे हैं।
अगर मोदी जी में हिम्मत है
पास।
हम्म
हिम्मत है, खुला चैलेंज है मोदी जी,
हम्म।
हाँ।
हिम्मत है अगर, तो ये वाला चुनाव बैलेट पेपर से करवा लो, अगर आप जीत जाओगे तो फिर आए एक चीज बताइए,
फिर आप कहोगे बक्सा चेंज करवा दिया बैलेट पेपर का।
करना विरोधी है।
हाँ।
विरोध कौन सा भैया करना है, कौन सा विरोध करना है? ये विरोध मैं कर रहा हूँ। अगर अगर गरीबों की आवाज उठाना आप लोगों के लिए विरोध लगता है
कर्नाटक में आंधी चलेगी।
हाँ।
तो मैं मोदी का विरोध करता रहूंगा।
विश्व के लोकप्रिय नेता है वो।
अगर महंगाई का सवाल उठाना आपके लिए विरोध लगता है तो मैं ये विरोध करता रहूंगा। अगर बेरोजगारी का सवाल उठाना विरोध लगता है तो मैं मोदी का विरोध करता रहूंगा, क्योंकि मैंने मोदी को वोट दिया है, देश की 135 करोड़ जनसंख्या ने वोट दिया है, तो हम मोदी जी से सवाल इज्जत से भी पूछेंगे और तीनों वो भी अपनाएंगे, साम दाम दंड भेद।
चल।